Hello friends, Kitchen Magic में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम सोया चंक को यूज़ करके बच्चों और बड़ों के लिए बहुत टेस्टी स्नैक्स रेसिपी बनाएंगे, क्योंकि फ्रेंड्स बच्चे सीधे सीधे सोया चंक खाना पसंद नहीं करते हैं और इसमें बहुत प्रोटीन और फाइबर होता है। अगर हम अपने बच्चों को ये सब खिलाना चाहते हैं तो उसको हम एक नए रूप में बनाएंगे। इसके आगे सारे स्नैक्स फीके हैं, तो आइए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, ये मैंने दो घंटे के लिए सोक करके एक कटोरी सोया चंक रख दिए थे। उसके बाद हम इनका अच्छे तरीके से पानी हथेलियों की सहायता से निचोड़ कर एक प्लेट में निकाल लेंगे इन सारे सोया चंक्स को। देखिए फ्रेंड, ये मैंने निकाल लिए हैं। इसके बाद फ्रेंड्स हम इन्हें ग्राइंडर जार में डालेंगे और हमें इनका एक मिक्सचर बनाना है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से इनको सबको ग्राइंडर जार में डालना है और इनका एक हमें मिक्सचर बनाना है। मिक्सचर जितना फाइन हो उतना बेटर है फ्रेंड। देखिए जैसे मैंने ये बनाया है। इसके बाद हम इस मिक्सचर को एक मिक्सिंग बाउल में ले लेंगे। देखिए फ्रेंड, ये कुछ सब्जियां इसमें जाएंगी। मैंने घर में जो भी बची कुछ सब्जियां थी मैंने सब ले ली हैं। प्याज, शिमला मिर्ची, गाजर, हरा धनिया, पत्ता गोभी, आपके पास जो भी उस टाइम पे अवेलेबल हो आप वो डालें। बाकी सब्जियां स्किप कर दें, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। एक दो सब्जी हो तो एक दो ही डाल दें, और कुछ भी ना हो तो प्याज हो, लहसुन हो, वो डाल दें। आप यकीन माने फ्रेंड्स, ये बनने के बाद आपके बच्चे इसके दीवाने हो जाएंगे और आपसे दोबारा बना के खाएंगे और आप भी खुश हो जाएंगे, क्योंकि बच्चों को प्रोटीन और फाइबर आप दे रहे हैं इनके रूप में। ये देखिए फ्रेंड, हमने ये सारी सब्जियां चॉपर में डाल ली हैं। आप चाहे हाथ से काट सकते हैं, चाहे चॉपर से कर सकते हैं। हमें ये बारीक ही रखनी है। ये देखिए फ्रेंड, ये इस तरीके से हो गई हैं। चॉपर तो आजकल सबके घर में होता है, तो क्यों ना इसका ही यूज किया जाए। जो हाथ से काटना फ्रेंड प्रेफर करते हैं वो प्लीज़ हाथ से सब्जियां काटें, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने ये जो सोयाबीन मिक्सिंग बाउल में लिया था मिक्सचर, उसके अंदर मैंने ये सारी वेजेस डाल दी हैं। उसके बाद फ्रेंड मैंने दो बॉयल्ड आलू लिए हैं, उबले हुए आलू हैं फ्रेंड ये। ये आप कद्दूकस कर लीजिए, आप चाहे हाथ से भी कर सकते हैं, पर मैंने कद्दूकस से किया है जिससे इसमें कोई गुठली या लम्स ना रह जाए। ये मैंने कस लिया है फ्रेंड।
मैंने एक कटोरी सोया चंक में फ्रेंड दो आलू डाले हैं और एक कटोरी बेसन डाला है। आप एक चमचा बेसन भी कह सकते हैं। अब इसमें मसाले जाएंगे। मिक्सचर के अकॉर्डिंग फ्रेंड मैंने इसमें नमक डाला है, आप अपने हिसाब से डाल लेना, आपका जितना मिक्सचर हो उस हिसाब से आप नमक डालिएगा। मैंने स्वाद अनुसार धनिया पाउडर डाला है, स्वाद अनुसार मिर्च डाली है, थोड़ा हल्दी पाउडर डाला है, थोड़ा अमचूर पाउडर, थोड़ा मैंने इसमें चाट मसाला डाला है, एक चम्मच डाली है फ्रेंड मैंने, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें। और आधी चम्मच गरम मसाला डाला है और आधी चम्मच भुना हुआ जीरा डाला है। अगर इसमें से कोई मसाला आपके पास ना हो फ्रेंड, आप स्किप कर सकते हैं। अब इसका फ्रेंड हमने हथेलियों की सहायता से अच्छी तरह एक मिक्सचर बनाना है। इन सब चीज़ों को आपस में अच्छी तरीके से घुला मिला लेना है और एक जैसे हम डो लगाते हैं इस तरीके का हमने आटे की तरह इसको डो लगा लेना है। ये देखिए फ्रेंड, जैसे मैं कर रही हूँ। अब थोड़ा हाथों पे ऑयल डाल के हाथों को ग्रीस करना है क्योंकि हाथों पे चिपक सकता है फ्रेंड। और इस तरीके से इसके आप रोल बना लें। हाथों में एक छोटा सा पेड़ा लेके उसको लंबे लंबे रोल के शेप दे दीजिए। देखिए फ्रेंड, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ, बना के दिखा रही हूँ। आप चाहे इन्हें गोल भी बना सकते हैं फ्रेंड, मैं पर मैंने लंबे रोल बनाए क्योंकि मैं इनकी रोल की रेसिपी बना रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड, सारे रोल आपको इसी तरीके से बना लेने हैं। मेरे पास जितना मिक्सचर है मैंने सबके रोल इसी तरीके से बनाए हैं। मैं आपको सारे दिखा रही हूँ। हाथों को ग्रीस करना ज़रूरी है फ्रेंड, नहीं तो ये हाथों पे हल्का चिपक सकता है। फ्रेंड ये इतने हेल्दी होते हैं, जो वेट लॉस कर रहे हैं वो भी इसको बहुत आराम से खा सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, ये सब बन चुके हैं, मैंने सारे रोल बना लिए हैं। उसके बाद फ्रेंड मैंने लोहे का तवा लिया है। मैं चाहती तो नॉनस्टिक भी ले सकती थी, पर फ्रेंड हर किसी के पास नॉनस्टिक तवा नहीं होता, तो मैं ये आपको बहुत कम तेल में लोहे के तवे पे बना के दिखाऊंगी। जो हम चपाती बनाने के लिए तवा यूज़ करते हैं, मैंने उस पर थोड़ी सी बूंद तेल की डाली है और उसको अच्छी तरीके से फैला दिया है, ग्रीस कर दिया है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास ये नॉनस्टिक तवा हो और ये सब चीज़ें उस पर ही बन सकती है।
अब मैंने ये रोल इस पर लगाना शुरू कर दिए हैं फ्रेंड। आपका तवा जिस हिसाब से हो, बड़ा छोटा, आप सिर्फ उतने ही रोल रखें कि आप उनको आराम से अलट पलट सकें। फ्रेंड, ये इतने टेस्टी होते हैं, जो लोग वेज खाते हैं तो उनके लिए तो ये परफेक्ट हैं, पर जो नॉनवेज खाते हैं, नॉनवेज Kabab खाते हैं, वो भूल जाएंगे फ्रेंड नॉनवेज Kabab, उन्हें ये उससे भी अच्छा टेस्ट देगा। ऊपर से मैंने हल्का हल्का एक एक दो दो बूंदे ऑयल डाला है। आप कोई भी वेजिटेबल ऑयल डाल सकते हैं जो आप घर में खाते हैं। फ्रेंड, ये बिल्कुल ज़्यादा तेल में नहीं बनते हैं और बहुत हेल्दी होते हैं। ये मैंने रख दिए हैं मेरे तवे पर, पांच पीसेस आए हैं। अब इनको हल्का सा, जब आपको लगे कि हल्का सा सिकाई हो गई है नीचे से, तो मैंने इनको पलट दिया है। ये देखिए फ्रेंड, थोड़ा इनको हम अच्छा ही भुनेंगे क्योंकि हमें इनको कुरकुरे बनाने हैं। अगर हम इनको ज़्यादा लाइट रखेंगे तो ये कुरकुरे नहीं बनेंगे और अंदर से कच्चा रह सकता है। और ये इतनी इंस्टेंट रेसिपी है फ्रेंड, सुबह सुबह बच्चों को आप टिफ़िन में दे दिए, नाश्ते में दिए या शाम को इवनिंग स्नैक्स में यूज़ कीजिए। देखिए फ्रेंड, ये दोनों तरफ से अच्छी तरीके से सीख गए हैं। फ्रेंड, थोड़ा आराम से उठाना इन्हें। ये देखिए, मैंने इनको उतार लिए हैं। अब मैंने सेकंड टाइम सारे रोल डाल दिए हैं। इनको भी मैंने अच्छी तरीके से ब्राउन होने तक, कुरकुरे होने तक भून लिया है। हमने ये फ्राइड नहीं करे हैं। अगर हम इन्हें फ्राइड कर लेंगे फ्रेंड तो ये हेल्दी नहीं रह जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड, रेसिपी तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल Kitchen Magic को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।